Computer tech in hindi में आपका स्वागत है। मैं mohd faizan। अगर आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने से आपको हमारे वीडियोस मिलते रहेंगे जो मैं नए अपलोड करता हूं। और हमारे वीडियोस को लाइक भी कीजिए ताकि हमें पता लगे कि आपको हमारे वीडियोस पसंद आ रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे किस तरह से हम अपने gmail आईडी में Signature को यूज़ कर सकते हैं। Signature ऑप्शन उसमें होता है, उसको यूज़ कर सकते हैं और Signature के साथ में एक फ़ोटो और एक लिंक भी हम भेज सकते हैं। तो चलिए अपना gmail आईडी ओपन कर लेते हैं। अपना gmail आईडी को ओपन कर लीजिए। जैसे कि हम देख रहे हैं कि Signature क्या होता है, पहले मैं Signature बता देता हूँ आपको। जैसे ही आप किसी को कोई मेल भेजते हैं, जैसे मैं इधर क्लिक करता हूँ कंपोज मेल पर, हम चाहते हैं हम किसी को मैसेज भेजें और मैसेज में जो है ये वर्ड्स जो हमारा thank you thank you suggestion वाला वर्ड होते हैं, थैंक्स एंड रिगार्ड्स और अपने इसका नाम computer tech in Hindi और ये, और एक जो हमारा फ़ोटो होता है logo और हमारा एक लिंक जो कि हमारे इसके साथ में मेल के साथ में जाता है, या कोई भी आपके पास बड़ा कंपनी का कोई मेल आता होगा तो उसमें ये बात ज़रूर लिखी होती है। तो ये Signature में हम ऐड कर सकते हैं, हमें हर मेल में बार-बार टाइप नहीं करनी पड़ेगी। हम किसी को भी कोई मेल भेजेंगे तो ये उसमें अपने आप आएगी। तो हमें क्या करना है, सेटिंग्स में आना है यहाँ से साइड से, और सेटिंग्स में आने के बाद यहाँ जर्नल से जाना है नीचे, और यहाँ पर एक ऑप्शन है Signature, ठीक है, ये यहाँ पर लिखा है Signature. तो इस Signature के अंदर हम जो भी पेस्ट करेंगे वो उस सभी मेल में आएगा जो आप नए मेल लिखोगे, ठीक है। तो हम लिख देते हैं यहाँ पर थैंक्स एंड रिगार्ड्स, ये टाइप कर लेते हैं, and regards computer tech in Hindi, और हम अपना नाम भी लिख देते हैं। ये सब चीज़ें जो है लिखी हुई होती है। कोई आपको मेल भेजता है तो वो उसका नाम लिखा होता है कि ये उसने भेजा है। और उसके बाद हम चाहते हैं यहाँ पर एक फ़ोटो जो है हमारा logo कंपनी का वो आए, तो यहाँ जो इमेज वाला बटन था उस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से हम अपलोड्स पर आएंगे। अपलोड्स पर आने के बाद यहाँ हम सेलेक्ट फ्रॉम कंप्यूटर, यहाँ से अपने कंप्यूटर से सिलेक्ट कर सकते हैं। और हमारा ये जो है डेस्कटॉप पर पड़ा है फ़ोटो, तो हम डेस्कटॉप पर से इसको ओपन कर लेंगे, ठीक। और ये अपलोड हो रहा है और ये यहाँ पर आ जाएगा, ये आ गया, ठीक है। तो इस फ़ोटो पर क्लिक करेंगे और इस पर क्लिक करने के बाद नीचे को जैसे ही लाएंगे तो यहाँ पर ऑप्शन आएंगे स्मॉल, स्मॉल पर क्लिक करना है, लार्ज स्मॉल काफ़ी सारे ऑप्शन आएंगे, तो ये स्मॉल हो जाएगा। अभी हमें नीचे लिंक और चाहिए तो नीचे क्लिक करिए, लिंक पर क्लिक करिए और यहाँ लिंक जो है आपको कहाँ से चाहिए, हमें YouTube का लिंक चाहिए तो YouTube यहाँ पर ओपन कर लेते हैं ऊपर। तो हम चाहते हैं कि यहाँ पर हमारा लिंक आए नीचे, वहाँ पर क्लिक करने से, तो हमें इसमें जो है वो टाइप करना है टेक्स्ट, जिस पर क्लिक करने से वो हमारे लिंक पर जाएगा। तो हमने यहाँ लिख दिया subscribe us on YouTube, तो इस क्लिक here, और हमने ये लिख दिया है। इस पर क्लिक करने से जो है हमारे उस पर आ जाए YouTube चैनल पर। तो YouTube चैनल का लिंक ले लेते हैं, यहाँ से जाकर YouTube, YouTube पर से YouTube खुलेगा। उसके बाद माई चैनल में क्लिक कर लेंगे और ये माई चैनल का लिंक है, इसको कॉपी कर लेंगे और यहाँ पेस्ट करा देंगे। कंट्रोल वी के साथ ओके करेंगे। तो अब ये एक लिंक आ गया है, इस पर जैसे ही कोई क्लिक करेगा तो हमारे चैनल पर चला जाया करेगा और इसको सेव कर देंगे हम, ठीक। तो ये सेव हो गया है। अब जब भी आप कोई नया मेल टाइप करेंगे, जैसे कि मैं कंपोज मेल पर दोबारा क्लिक करता हूँ तो आप देख रहे हैं ये नीचे अपने आप Signature ऐड हुए हुए आ रहे हैं कि थैंक्स एंड रिगार्ड्स और किसने भेजे हैं वो सब। इसको एस्केप बटन से दबाकर हम हटा सकते हैं या फिर क्लोज़ भी कर सकते हैं। ये कुछ इंस्ट्रक्शन है, इनको पढ़ सकते हैं आप, ठीक है। तो हम किसी को मेल भेजना है, जैसे कि मैं उसको logo भेजना चाहता हूँ तो अटैच कर सकते हैं हम logo, हमने अटैच कर लिया है। और हम सब्जेक्ट दे सकते हैं इसको कि logo सर्च कर लें या कुछ भी, और किसको भेजना है उसका ईमेल आईडी लिखकर इसको सेंड कर सकते हैं। और ये हमने सेंड पर क्लिक कर दिया है। अब हम सेंड में जाकर देख लेते हैं, सेंड मेल में आएंगे और मेल पर आएंगे तो आप देख रहे होंगे ये मेल है। यहाँ से इसको व्यू करेंगे तो ये हमारी जो है कंपनी का नाम, logo, ये सब हमारे साथ में जाएगा हर मेल के। तो ये Signature होता है, इसको इस तरह से ऐड करते हैं। चलिए इसको बंद करते हैं। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें।
पसंद आया हो तो computer tech in hindi को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए।